तो आज के इस VIDEO पर बात करेंगे SDFX global के बारे में। काफ़ी लो, लोगों ने, काफ़ी सारे सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट की थी कि इसके ऊपर VIDEO बनाई जाए, तो ज़्यादा मैं इसके डीप डीप में नहीं जाऊंगा, बस मैं आपको कुछ पॉइंट्स रखूंगा जो आपको सुनने चाहिए। चलिए बढ़ते हैं VIDEO के टॉपिक पे। और VIDEO शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम की लिंक होगी, तो आप वहां पे JOIN कर लेना, जहां पे फॉरेक्स के सिग्नल मैं प्रोवाइड करता हूं। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो ये SDFX global का वेबसाइट है जो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। अब जैसा कि मैंने आपको बताया, कुछ पॉइंट्स को मैं यहाँ पे रखूँगा। SDFX बताती है कि इसकी कॉपी ट्रेडिंग की एप्लीकेशन है, जो ऑक्टाएफएक्स की जो कॉपी ट्रेडिंग की एप्लीकेशन है वहाँ पे इसकी एक ट्रेडिंग चलती है जिसमें आप कॉपी कर सकते हो, जिसमें ये अच्छे खासे इनकम यहाँ पे कर रही है। तो जैसा कि मैं आपको बताता हूँ कि किसी कंपनी में पैसे डालना और डायरेक्ट आप फॉरेक्स, क्रिप्टो, स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करना, दोनों में डिफरेंसेस होती है। जब आप किसी कंपनी पे इन्वेस्ट करते हो, कंपनी में पैसे डालते हो, वो कंपनी आपको बताती है कि वो आपको महीने का आठ, दस, बारह, बीस परसेंट का रिटर्न दे रही है, तो ज़्यादातर चांस होता है कि वो एक एमएलएम स्कीम चला रही है जहां पे जो आपकी टोटल मनी होती है वो उसके कंट्रोल में होती है। सेल्फ ट्रेडिंग में ये होता है कि या तो आप लॉस कर सकते हो या प्रॉफिट कर सकते हो, डिपेंड करता है कि आपकी स्किल क्या है। कंपनी में जब आप इन्वेस्ट करते हो तो ये टोटल उसके ऊपर डिपेंड होता है। और अभी तक एमएलएम में यही देखा गया है कि जब तक मनी रोटेशन होती है, जब तक पैसे आते हैं तब तक वो अच्छे से चलती है, लेकिन जब ट्रैफिक आना बंद हो जाती है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होने शुरू हो जाता है और फिर धीरे धीरे ये प्रॉब्लम बड़ी प्रॉब्लम बनती है और कंपनी वहाँ से रनवे हो जाती है। अभी इसमें सिस्टम क्या है मैं आपको बताऊं तो सिंपल कि आपको इसमें अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार डॉलर से आपको यहाँ पर डिपॉजिट करनी है। डिपॉजिट करते हो तो ये कंपनी आपको महीने का आठ, दस, बारह, बीस परसेंट जिस हिसाब से आपका अमाउंट हो उस हिसाब से ये आपको यहाँ पर रिटर्न करती है। और ये आपको बताती है कि इसकी कॉपी ट्रेडिंग की एप्लीकेशन है, मतलब ऑक्टाएफएक्स का जो कॉपी ट्रेडिंग है, ऑक्टाएफएक्स एक फॉरेक्स ब्रोकर है। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि SDFX एक एमएलएम कंपनी है, मल्टी लेवल मार्केटिंग कंपनी है, और ऑक्टाएफएक्स एक फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है। फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बहुत सारे होते हैं। अभी आप आरबीआई की आरबीआई का एक लिस्ट देख सकते हो जहां जहां पे टोटल छप्पन फॉरेक्स ब्रोकर में एक सर्कुलर जारी की गई है जो कि फेमा एक्ट का उल्लंघन यहां पे बताती है और ये बता रही है कि अनऑथराइज तरीके से ये यहां पर फॉरेक्स ट्रेडिंग की सर्विस आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। इस छप्पन लिस्ट में ऑक्टाएफएक्स का भी नाम है जो कि आप देख सकते हो और तीनों वेबसाइट को यहाँ पे दिया गया है। यहाँ SDFX अपनी कॉपी ट्रेडिंग जो ऑक्टाएफएक्स का कॉपी ट्रेडिंग एप्लीकेशन है वहाँ पर अपने अकाउंट को भी शो अप करती है, जहां पे देख सकते हो टोटल नौ लाख सत्तर हजार चार सौ चार डॉलर का इक्विटी यहाँ पर है।
अब कुछ पॉइंट्स को अगर हम यहाँ पे बात करें, जैसा कि मैंने आपको बताया, किसी कंपनी पे आप इन्वेस्ट करती हो तो वो टोटल जो कंट्रोल होती है वो कंपनी के पास होती है। भले ही वो आज विड्रॉल दे दे, दो दिन बाद विड्रॉल दे दे, बट जो कंट्रोल होती है वो वो कंपनी के पास होती है। लेकिन सीधा आप ओक्टा एफएक्स कॉपी ट्रेडिंग से किसी को कॉपी करते हो तो इसमें आपका कंट्रोल होता है, आप जब चाहो डिपॉजिट कर सकते हो, जब चाहे विड्रॉल कर सकते हो। तो ये अब आपका काम है कि आप किस तरह से इन्वेस्ट कर रहे हो। आप कॉपी ट्रेडिंग करके इन्वेस्ट कर रहे हो या फिर आप इसके एप्लीकेशन पे लॉगिन करके अकाउंट बना के इन्वेस्ट कर रहे हो, ये टोटल आपके ऊपर यहाँ पे डिपेंड करता है। कई सारे लोग ये भी कहते हैं कि अगर ये कंपनी स्कैम है तो आरबीआई या फिर सेबी क्यों नहीं कुछ एक्शन ले रही है। तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि जब भी मामला बड़ा होता है, जब ऐसा समझो कि जब कोई भी पेड़, कोई भी गाछ बड़े हो जाते हैं, जब उसमें फल होते हैं, तभी लोग वहाँ पर अट्रैक्ट होते हैं। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से अगर आप देखोगे तो आरबीआई, ईडी जो भी है वो भी एक तरह से वेट करती है कि कब वो एक बड़ा रूप ले, एक बड़ा इन्वेस्टमेंट का रूप ले, ताकि जब मैं वहाँ पर रेड करूँ तो अच्छे अमाउंट वहाँ पे मिले। हालांकि मैं आपको किसी तरह का इन्वेस्टमेंट करने या नहीं करने की सलाह नहीं देता, आप अपनी तरफ से रिसर्च करो। बट मैंने जहां तक यहां पर देखा है तो एक एमएलएम कंपनी है और जब भी इस तरह की कोई कंपनी रिटर्न देने का दावा करती है, वादा करती है, तो रिस्क बनता है। तो अगर आप रिस्क ले सकते हो तो ही इन्वेस्ट करना, अगर नहीं ले सकते तो आप डायरेक्ट ट्रेडिंग कर सकते हो। काफ़ी टाइम से मार्केट में इस तरह की कंपनी आती है जाती है, तो उतना ही इन्वेस्ट करना जितना कि आप अफोर्ड कर सकते हो। किसी के बातों में आकर आप अपने जीवन भर का कैपिटल, लाइफ भर का कैपिटल मत लगा देना, उतना ही लगाना जितना कि आप इन्वेस्ट कर सकते हो। फर्स्ट में ट्राई करो, अच्छा लगे तो फिर आप आगे बढ़ सकते हो, बट लगाना उतना ही जितना आप अफोर्ड कर सकते हो। या फिर आपको अगर ट्रेडिंग करनी है, सेल्फ ट्रेडिंग करनी है तो आप इसे सीखो। चार्ट एनालाइज होती है, फंडामेंटल एनालाइज होती है, टेक्निकल एनालाइज होती है, इन सब चीज़ को सीखो। उसके बाद छोटे अमाउंट से पचास सौ डॉलर से आप मार्केट में आओ, उसमें अगर पैसे बनते हैं, स्किल आपकी डेवलप होती है, तो फिर आगे आप ट्रेडिंग भी कर सकते हो। I hope दोस्तों VIDEO आपको अच्छा लगा होगा। मिलता है अपने नेक्स्ट VIDEO में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।